Hello student, welcome to our YouTube channel. मैं पिंकी गिरी आप सभी का स्वागत करती हूँ हमारे यूट्यूब चैनल में स्टडी विथ GIRI Sisters में। आज हम लोग पढ़ेंगे classification of kingdom Animalia. Animalia जिसको Animalia जो भी कह सकते हैं, ये जो हमने अभी kingdom ये पढ़ा नहीं था, आ, हम लोग आज स्टार्ट करेंगे और इसके बारे में जानेंगे, इसका क्या-क्या इसकी विशेषताएँ हैं और ये पहले इसके बारे में विशेषताओं का जानना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद इनके जो इस Animalia kingdom के अंतर्गत कितने सारे जो एनिमल्स आते थे और कैसे उनका इकोसिस्टम, कैसे उनका एवोल्यूशन हुआ, कैसे वो बढ़ते गए, उसके बारे में जानेंगे। तभी हमारा कैसे हुआ, तो पहले ये जो आए समुद्र में जो आए थे सबसे पहले, ये पहले कौन आया था, कैसे इनका जैसे जन्म हुआ, कैसे ये लोग बने, इस kingdom के जरिए हम लोग आसानी से पढ़ सकते हैं। ठीक है, तो ये जो Animalia जो kingdom था, इसके अंतर्गत क्या होता था कि it is a kingdom of wall-less eukaryotic. ठीक है, वॉललेस ईकैरियोटिक सेल होते थे और इनका जो मल्टी सेलुलर होता था, ठीक है, और हेट्रोट्रॉपिक ऑर्गेनिजम्स हैवी होलोजोइक, होलोजोइक जिसके अंतर्गत अपने आप ही ये लोग, जिनके भीतर तो जो यह, यह है दीवार रहित यूकैरियोटिक बहुकोशिकीय या फिर विषमपोषी जीवों का एक साम्राज्य होता था, जिसको, जिसमें होलोजोइक यानी अंतर्ग्रहण जिसको निगलना बोलते हैं, उस तरह का पाचन होता था। सेलुलोज या फिर जो इसका जो सेलुलोज का बना हुआ वॉललेस यानी कि जिनमें कोई वाल नहीं होता था, यूकैरियोटिक और मल्टी सेलुलर भी हो सकते थे। इनका जो पोषण जो होता था वो होलोजोइक या फिर निगलने वाला, जिसको अंतर्ग्रहण या फिर निगलने वाला पोषण जिसको कहा जाता है, होता था। एंड एलिमेंट्री कैनाल जो होता है, internal alimentary canal is present for inter intercellular digestion, intercellular digestion के जरिए होता था। And absorption of food in most animals, इस तरह से अवशोषण भी होता था। Digestion in intracellular in primitive animals, primitive animals मतलब हुआ कि ये जो थे वो पहले आए, जो सबसे पहले अपाच्य पदार्थ को जो, आ, जो सबसे पहले जो आए उनको क्या कि ये इन जानवरों के जरिए, इन एनिमल्स के जरिए सबसे पहले जो ये हमारे मेंबर में आए वो थे Animalia, और इसीलिए इनको सबसे पहले प्रिमिटिव एनिमल्स के रूप में जाना जाता है। यानी इसके अंतर्गत जो भी आएँगे उनको प्रिमिटिव एनिमल्स कहा जाएगा। ठीक है, undigested matter is thrown out, और जो अपाच्य पदार्थ था उसको बाहर की तरफ फेंक दिया जाता था। ठीक है, और इसके बहुत सारे ऐसे, उम, विशेषताएँ हैं जो आप, इनके जरिए पढ़ेंगे, जैसे कि हमारे जो जो एनिमल्स जो इनके अंतर्गत आते जाएँगे, जैसे कि है प्रोटोजोआ है, पेरीफेरा है और आगे कॉर्डेटा के संघ के हैं जो हमारे इस सिलेबस में हैं, उसको हम लोग पढ़ते जाएँगे। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं प्रोटोजोआ से। प्रोटोजोआ की मुख्य विशेषताएँ क्या होती थी कि इनका जो शरीर होता था वो एक कोशिकीय या अकोशिकीय होता था, जिसमें एक केंद्रक और यू और कोशिकांग जिसके सेल ऑर्गेनेज उपस्थित होते थे। यानी यूकैरियोटिक सेल में वेल डेवलप्ड न्यूक्लियस और सेल ऑर्गेनेज उपस्थित होते थे। मोनोसिस्टिस जो होता था, मोनोसिस्टिस को छोड़कर सभी में प्रचलन अंग पाए जाते थे, जैसे सीलिया, फ्लैजेला जो कूटपाद थे इनमें। इनमें द्विभाजन यानी बाइनरी फ्यूजन के ज़रिए या फिर बडिंग के ज़रिए ज़रिए जो होता था वो अलैंगिक असेक्सुअल प्रजनन होता था। जैसे कि पैरामीशियम में कंजुगेशन के द्वारा लैंगिक प्रजनन होता था। उदाहरण में आप इसको अमीबा और प्रोटियस या फिर यूग्लिना विरिडस भी कह सकते हैं, एग्जाम्पल्स में आप लिख सकते हैं, ठीक है, जो कि प्रोटोजोआ का एग्जाम्पल्स लिख सकते हैं। उसके बाद आया पोरीफेरा। पोरीफेरा के बारे में हम लोग और अच्छे से यहाँ पर जानते हैं, देख लेते हैं। तो पोरीफेरा के बारे में हम लोग जानेंगे। फाइलम पोरीफेरा जो होता था, पोरी का मतलब होता है पोर्स, जिसमें बहुत सारे छेद होंगे, छिद्र होंगे। फेरा मतलब होता है बियरर, छेद को बियर करने वाले, उनको पोरीफेरा कहा गया। Porifera is a phylum of diploblastic animals होते थे। डिप्लोब्लास्टिक मतलब होता है क्या कि diploblastic having a body derived from only two embryonic embryonic cell जो होता है, जिनमें एम्ब्रियोनिक सेल लेयर जो होते थे, यानी कि एक्टोडर्म और इंडोडर्म, दो तरह के सेल लेयर होते मौजूद होते थे, ठीक है। तो इनमें इस तरह का सेल वॉल पाया जाता था। The body contains a cavity called spongocoel. Spongocoel एक जो बॉडी जिसकी कैविटी होता था, बॉडी जो कॉम्बा जिसके भीतर कंटेंट्स रहता था, उसको कहा जाता है spongocoel. Spongocoel and pores, pores form water canal system, ये दोनों मिल मिल के एक वाटर कैनाल सिस्टम बनाते थे, ठीक है। ये कैनाल सिस्टम क्या करता था, वो हेल्प करता था in a circul circulating water throughout the body. Water जो बॉडी के भीतर जो जाता था पानी, उसको क्या करते थे, ये चूँकि ये तो सी में रहने वाले जितने एनिमल्स थे, तो ये जो छेद के ज़रिए जो बहुत सारे जो छेद बने होते थे, वो उनके ज़रिए पानी आता था और उसके बाद इसको फिर बाहर कर दिया जाता था। To bring in food and oxygen, जो इन और जो कैनाल सिस्टम था उससे ये लोग क्या करते थे, ये खाना भी लेते थे और ऑक्सीजन भी लेते थे। इनका जो बॉडी था वो एसिमेट्रिकल बॉडी था, ठीक है, एसिमेट्रिकल बॉडी था। इसमें पावर ऑफ रीजनरेशन, यानी कि ये अपने आप से ही ये लोग, इनमें पावर था रीजनरेट करने का। Mainly found in marine water, और ये इनकी जो खासियत थी वो मेरीन वाटर में ही ये लोग पाए जाते थे, ठीक है। तो ये पोरीफेरा का आपका इस तरह से आप लिख भी सकते हैं और समझ भी सकते हैं। फिर हम लोग आते हैं हमारे चैप्टर्स में।
कि उसमें क्या दिया हुआ है। तो ये जो हमारे बुक में दिया हुआ है उनका है, लिखा हुआ है क्या कि इनका जो शरीर था वो मल्टी सेलुलर होता था। कोशिकाएँ दो परतों, जैसे मैंने आप अभी बताया आपको कि डिप्लोब्लास्टिक होते थे तो एक्टोडर्म और इंडोडर्म से होती थी और ढीली लूजली व्यवस्थित होती थी। यानी दोनों परतों के बीच में क्या होता था कि एक जेली के समान मेजेनकाइमा पाया जाता था। मेजेनकाइमा क्या होता है? मेजेनकाइमा में अति सूक्ष्म एकदम छोटे छोटे स्पाइकल्स पाए जाते थे, जिसको स्पॉन्जिन तंतु या फिर स्पॉन्जिन फाइबर्स भी कहा जाता है, जो अंत यानी इंडोस्केलेटन का निर्माण करते थे। ठीक है, बाहरी जो सतह था वो अनेक छोटे छोटे पोर्स होते थे। पोर्स को जिन्हें ऑस्टिया कहा जाता था। बाहरी छेद को क्या कहा जाता है? पोर्स कहा जाता है। ठीक है, और ऑस्टिया जिसको पोर्स होते थे तो जिनको ऑस्टिया कहा जाता है। शरीर के भीतर कई नलियां होती थी जिनको नाल तंत्र या फिर कैनाल सिस्टम कहा जाता है। और शरीर के अग्रभाग पर एक बड़ा सा छेद होता था उसके मुंह पर, जिसको ऑस्कुलम कहा जाता है। यानी इनका जो बॉडी था वो कुछ मान लीजिए कि इस तरह से बना हुआ है, ये इस तरह से बना हुआ है, इस तरह से, ठीक है। तो ये इसमें बहुत छोटे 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 बहुत छोटे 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 पोर्स होते थे, ठीक है। इनका यदि हम इस तरह से करेंगे, यह भी कैनाल सिस्टम था। और जो यहाँ जो मुंह के ऊपर जो बना हुआ था ये बड़ा हुआ, इसको ऑस्कुलम कहा जाता है, ठीक है, ऑस्कुलम, ठीक है, ऑस्कुलम जिसको कहा जाता है। तो ये इस तरह से इनका बॉडी का सिस्टम बना होता था, ठीक है। उसके बाद हम लोग आते हैं कि यूरोकॉर्डेटा पर। सबसे पहले आपको जानना होगा कि कॉर्डेटा संघ के जो प्राणी थे वो कैसे थे, पहले उनकी करेक्टरिस्टिक हम लोग अच्छे से जानेंगे, फिर हम लोग जानेंगे कि यूरोकॉर्डेटा कहाँ से आया। तो यहाँ तो सबसे पहले हमारे चैप्टर में दे दिया है कि यूरो यूरोकॉर्डेटा को तीन वर्गों में विभाजित किया गया, यानी थ्री क्लासेस में विभाजित किया गया है। ऐसी जिसको एसिडिएसी और थैलियसिस और लार्वेसी, तीन वर्गों में विभाजित किया गया। लेकिन यूरोकॉर्डेटा क्या होता था? यूरोकॉर्डेटा का जो करेक्टरिस्टिक था वो कुछ ऐसा था कि पहले उसको जान लेते हैं, फिर हम लोग जानेंगे, नहीं तो हम अच्छे से समझ नहीं पाएंगे, ठीक है। तो कॉर्डेटा संघ के जो प्राणी थे वो कैसे होते थे? कॉर्डेटा संघ जो kingdom था, फाइलम था, सॉरी फाइलम कॉर्डेटा के कैसे होते थे? तो यूरो कॉर्डेटा हमारे चैप्टर में है, तो पहले कॉर्डेटा संघ के प्राणियों के बारे में जानेंगे, उसके बाद यूरो कॉर्डेटा जानेंगे, क्योंकि उसी के अंतर्गत यूरो कॉर्डेटा आया, फिर उसके तीन पार्ट उसको में तीन क्लासेस में डिवाइड किया गया। तो कॉर्डेटा संघ के जो प्राणी थे वो कैसे थे? Chordata is a phylum of triploblastic, ठीक है। ट्रिप्लोब्लास्टिक मतलब इक्टोडर्म, इंडोडर्म और जो पाया जाता है वो होता है, और जो बिलेटरली सिमेट्रिकल होते थे, ठीक है। और जो इनका जो presence dorsal hollow nerve cord पाया जाता था, ठीक है। कॉर्डेट, कॉर्डेट मतलब होता है, कॉर्डेटा जो संघ आया है उसका मतलब होता है स्ट्रिंग, और यूरो मतलब होता है टेल। तो इस तरह से पोस्ट एनल और टेल पेयर्ड गिल्स पाया जाता था, पोंचेस एंड डोर्सल नोटोकॉर्ड पाया जाता था और at the same stage of their life, ठीक है। नोटोकॉर्ड मीन्स क्या होता है? नोटोकॉर्ड मीन्स होता है it is a long rod like structure होता है, एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है that develops between dorsal nervous system and gut, gut और डोर्सल नर्वस सिस्टम के बीच में ये पाया जाता है। Notochord function as a support structure that provides point points for attachments to muscles, ठीक है। ये क्या करता है नोटोकॉर्ड, जो उनका जो फंक्शन था एज ए सपोर्ट। तो जिस तरह से यूरोकॉर्डेटा को तीन क्लासेस में डिवाइड किया गया है, तो सबसे फर्स्ट जो क्लास था ए सी डी ए सी, जिसकी प्रमुख विशेषताएँ क्या थी कि इनके जो इनका थैलीनुमा जो सैक लाइक होता था, ये शरीर जलाशय के तल से चिपका हुआ रहता था। जैसे कि अब मान लीजिए कि यहाँ पर मैं यहाँ पर कोई जलाशय का लास्ट वाला हिस्सा है, तो या फिर किसी यानी किसी इनको किसी चीज़ का सपोर्ट चाहिए, इनको इस तरह से ये चिपके हुए रहेंगे, ठीक है, इस तरह से ये चिपके हुए रहेंगे, ठीक है। जो ट्यूनिक नामक आवरण से शरीर ढका हुआ रहता था, जिनका जो शरीर था वो ट्यूनिक नामक आवरण से ढका हुआ रहता था। एक प्रकार का ऑर्गन्स होता है जिनके ऊपर इनका जो पूरा बॉडी को ये कवर किए हुए रहते थे। लार्वा में नोटोकॉर्ड, जिस तरह से अभी मैंने बताया ना कि नोटोकॉर्ड क्या होता है, नोटोकॉर्ड जो होता है वो एक लॉन्ग रॉड लाइक स्ट्रक्चर होता है, rod like structure that develops between dorsal nervous system and gut, ठीक है। और जो नर्व कार्ड में एवं पूंछ में उपस्थित रहता था, किंतु वयस्क जंतु में ये क्या हो जाता था, अनुपस्थित होता था। जैसे उदाहरण में एशियाडी प्रजाति और हार्डमानिया प्रजाति इसमें आ सकते हैं एग्जाम्पल्स में, ठीक है। दूसरा आता है थैलियसिस। थैलियसिस की प्रमुख विशेषताएं क्या थी? ट्यूनिक जैसे शरीर का बाहरी आवरण पारदर्शी होता था। इनका जो ट्यूनिक जो था वो क्या होता था, शरीर का बाहरी आवरण पारदर्शी होता था। मांसपेशियां शरीर में वृत्ताकार सजी हुई रहती थी, मांसपेशियां वृत्ताकार के रूप में सजी हुई रहती थी, यानी कि गोल गोल रहती थी। मुंह और एट्रियो पर शरीर के विपरीत सिरे पर स्थित होते थे, जैसे इसमें एग्जाम्पल हम लोग सल्पा मैक्सिमा कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद आया लार्वेसी। लार्वेसी की क्या थे, इसके फ्रैंक्स के पास, फ्रैंकस के पास दो गिल स्लिट्स होते थे, ठीक है। और आवास में, आवास निर्माण और पोषण और प्रचलन में पूंछ सहायक होता था। इनके जो गैंग्लिया के साथ खोखली नली के समान नर्व कॉर्ड उपस्थित होता था, ठीक है, नर्व कॉर्ड होता था, जिसमें इसमें हम लोग एग्जाम्पल में आई आइक्लोरा प्रजाति लिख सकते हैं, ठीक है। आप इसको इस तरह से भी देख के समझ सकते हैं, इस डायग्राम से भी जो मैंने अभी आपको दिखा दिखा रही हूँ।
तो जिस तरह से आपको यहाँ पर दिख रहा है कि माउथ दिख रहा है, गिल स्लिट्स दिख रहा है, नर्व कॉर्ड दिख रहा है और नोटोकॉर्ड किसको कहा जा रहा है वो दिख रहा है। इसमें एनस यहाँ पर होता था। तो इस तरह के प्राणियों के इस तरह से शरीर का स्ट्रक्चर होता था, ठीक है। तो ये बाद में धीरे धीरे ये लोग सब एवोल्यूट होते हुए आए, पहले ऐसे तो नहीं थे। उसके बाद आता है सब फाइलम सिफलोकॉर्डेटा। सिफलोकॉर्डेटा की प्रमुख विशेषताएं क्या हो सकती हैं कि इसी को किसी क्लास में डिवाइड नहीं किया नहीं किया गया। इसके जो पृष्ठीय डॉर्सल फिन और जो वेंट्रल फिन थे और पुच्छी पंख जिसको होता था, इसमें ये पाया जाता था। नोटोकॉर्ड आगे से पीछे की तरफ फैला रहता था एवं मस्तिष्क के आगे भी विस्तृत होता था। चौड़ी फ्रैंक्स के पास अनेक गिल्स स्लिट्स उपस्थित होते थे, जैसे कि एम्फीऑक्सस और और इसको हम एस टी एसीमेट्रॉन प्रजाति, इस तरह से प्रजातियां होती थी। उसके बाद हम लोग आते हैं वर्टिब्रेट पर। सब फाइलम वर्टिब्रेटा। वर्टिब्रेटा की विशेषताएं क्या थी? It is a sub phylum of vertebrate का कि those Chordata in which the notochord notochord has been replaced by an endoskeleton vertebra vertebral column, ठीक है। ये जो ऐसी विशेषताएं कि इसमें वयस्क प्राणी में नोटोकॉर्ड के स्थान पर मेरुदंड उपस्थित विकसित होने लगा, ठीक है, जिसको वर्टिब्रेट कॉलम विकसित होने लगा। और while the dorsal nerve cord has been transform into brain, और उसकी जगह पर डोर्सल नर्व कॉर्ड जो था वो ट्रांसफॉर्म हो गया ब्रेन में और स्पाइनल कॉर्ड में ये क्या हो गया, ट्रांसफॉर्म हो गया। Because of the presence of the endoskeleton, endoskeleton के प्रेजेंस के कारण vertebrates have a completely different distribution of points for attachment of muscles for movement, ठीक है। हार्ट इज चैम्बर, उसके बाद इनका जो हार्ट था वो चैम्बर में विभाजित होने लगा, ठीक है। उसके बाद किडनी ऑकर फॉर एक्सकर्सन, जो किडनी का भी उत्सर्जन के लिए काम आने लगा। तो इस तरह से ये वर्टिब्रेट तो जो जो थे वो काफ़ी ज़्यादा एवोल्यूट होने लगे, ठीक है। तो यहाँ पर जैसे लिखा हुआ है कि पृष्ठीय खो खोखले नर्व कॉर्ड के रूपांतरण पर मस्तिष्क और रीढ़ में विभाजित हो जाता था। जोड़े पासर वो पंख जो लेटरल फिन और भुजाएं थी वो प्रायः उपस्थित होते थे और सब फाइलम वर्टिब्रेट को दो सुपर क्लास में डिवाइड किया गया। एग्नेथा जिसके जंतुओं में जबड़ा नहीं पाया जाता था और नेथोस्टोमेटा जिनके जिसके जंतुओं में जबड़े पाए जाते थे। एग्नेथा ही में केवल एक ही वर्ग में ए जो केवल एक ही वर्ग था जिसको साइक्लोस्टोमेटा होता है, ठीक है।
तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग मिलेंगे बाकी जो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग साइक्लोस्टोमेटा और उसके साथ जितने भी जो सब फाइलम में जितना क्लासेस में डिवाइड किया गया साथ उसके बारे में पढ़ेंगे, थोड़े डिटेल्स में पढ़ेंगे, क्योंकि अब जी थोड़ा जितना नाम दिया गया है उन सब के नाम को याद रखने के लिए आपको थोड़ा डिटेल्स तो जानना ही पड़ेगा, नहीं तो फिर आप नाम नहीं रख पाएंगे, याद करेंगे और फिर कुछ दिन के बाद भूल जाएंगे।
हमारे पास।
तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग फिर से मिलेंगे इन सारे टॉपिक को उसके ऊपर डिस्कशन करने के लिए, ठीक है। तब तक आप इसको ध्यान से पढ़िए, कुछ भी प्रॉब्लम होने से कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Okay, keep watching, bye bye, thank you.